तो आज है यह पाई गेम की फूर्थ टूटॉरियल तो बिछले टूटॉरियल में हमने देखा कैसे मैसेज हम गेम डिस्प्ले सर्फेस में एपियर कर सकते हैं और बागी हमने थोड़े बहुत एडवांस और the अरोंयिते वीदियो में एक प्रॉमेंट के बारे में रेलोगष को कैसे देखाना हैं तो चलिए ब्योटियो को स्टार्ट करते हैं हम आपको provide कर देंगे description में तो चेक करें link in the description और इसकी जो source code है GitHub code उस file का link भी नीचे दिया गया है तो check out the description तो यहाँ पर तीन चार photo है अगर आप देखना चाहरे हो तो रुप जाओ एक minute यह देख सकते हो यह है कि background game intro के लिए हमने download किया था और यहां पर एक car image है यह कार image और यहां पर एक grass image है तो अभी हम इनको use करेंगे तो चलिए इनको use कर सकते हैं तो क्लोज करते हैं सबसे पहले आपको क्या करना है समझ लोग्व सबसे पहले यह तीन ओ फाईले इनको download करो डाउनलोड करने के भाद आप सिदे अपने फाइल मेनेजर पे जाऊ जहाँ पर नहीं कहां पर है वो प्रोजेक्ट तो यहां पर आपको दिखाएगा आप देख सकते हो यह यहां पर दिखा रहा है सी यूजर लोमो पाइचम प्रोजेक्ट उसके बाद नहीं तो इसके अंदर आपको पेस्ट करना है तो जाओ उस file के अंदर इसे paste कर दो तो अब हमने paste कर दिया तो सबसे पहले हमें load करना होता है ये सारे image तो हम क्या करेंगे load करेंगे यहाँ पर एक काम करशे कुछ और colour दे दे ते हैं तो यहा पर हम दो और colour अड़ करते हैं और कर दिया हमने copy paste कर दिया पुराने कोड़ से तो यहां पर आप ब्राइट ग्रीन ब्राइट ब्लू भी एड़ कर सकते हो उसकी जो वैल्यू है वो नीचे हमने डेस्क्रिप्शन में दे दिया है तो आप देख लेना तो उससे आप एड़ कर सकते हो ताकि मालो कोई बटन ब्लू है तो जैसे उसके उप डॉट इमेज दो आये में जे इमेज डॉट लोड दो इलो एडी लोड उसके बाद पैरन्थेस के अंदर और उसके बाद कोटेशन के अंदर आपको यह नेम देना होगा जिस फॉटो को आप यहां पर मतलब लोड करना चाहरे हो इस पाइफन कोड में तो यहां पर नाम है इमेज है बैकगराउंड हो डाउनलोड 12 मतलब वो ग्रैस इमेज वो सारे एक बार में हम लोड कर लेते हैं ताकि बाद में हम यूज कर सके उसे इन दोनों को भी हमने लिख दिया तो यहां पर हमने बैकगराउंड भी लोड कर लिया इमेज सेम हैं बस उसका नाम अलग है और यह भी ग्रैस भी सेम से बनता है बस उसका नाम अलगे तो तीनों के तीनों फाइल हमने लोड कर लिया अभी हम गेम इंट्रो नाम का एक लूप बनाएंगे तो चलिए गेम इंट्रो बनाते हैं यहां पर एक फंक्शन बनाता हैं गेम इंट्रो नाम से तो डेफ उसके वाद जीएमी गेम, इसके बाद अंडरसकोर, उसके बाद इंट्रो, तो इसके बाद पैरंथेसी सिस, कोलान, इसके अंदर कोई फानामेटर उसके बाद सबसे पहले हम, जैसे यहाँ पर हमने loop बनाया था गेम लूप गेम औवर फॉस तो गेम इंट्रो में भी एक loop बनाएंगे जहाँ पर सुइच रहेगा प्ले या फिर कॉईट अगर प्ले पर क्लिक करेंगे तो गेम स्टार्ट होगा अगर कुईट पे क्लिक करेंगे तो गेम लोज हो जाएगा तो यहाँ पसे पहले हम एक इंट्रो लेते है वेरियेवल एक्वर्स जो फॉल्स हम एसाइन करते है बुलियान ऑपरेटर जैसे कि हमने लूप में किया था इस लूप में जैसे किया था सेम तो हमने इंट्रो ले लिया उसके बाद हम क्या करेंगे यहाँ पर एक काम करते हैं उसक से लूप को कॉपी करना होता या पर लिख सकते खुद बाखुद और इस गेम ओबर के जगे आप दे दो इंट्रो तो आइंट्र इंट्रो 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 तो हमने क्या किया यहां पर हमने दिखा आया वाइल इंट्रो अगर फॉल्स हो तो यह लूप चलता है जाएगा बट अगर हम एक इवेंट देख रहे हैं अगर इवेंट हुआ पाइगेम.quit मतलब हमने कुईट इस कर्ट बटन में क्लिक किया तो यह गेम अभर गेम अभर नहीं होगा यह होगा गेम इंट्रो स्वारी इंट्रो होगा इंट्रो हो जाएगा रो उसके बाद यह लूप और हो जाएगा तो इसलिए बागी सबकुत है में जो पहले हमनी यूज किया था वही है बस हमने यह गेम इंट्रो के लिए तो यहां पर गेम इंटरी को उसके बदले आप एक और चीज़ दे सकते हो तो पाइगेम.quid कुईट उसके बाद नीचे कुईट तो इससे भी कट हो जाता है याद रखना आप टू कर सकते हैं या फिर पाइगेम.quid उसके बाद नीचे कुईट देने का मतलब ही होता है इसकट बटन को क्लिक करने से ताकि वह पेज क्लोज हो जाए इसलिए भी यह दोनी यूज होता है तो आई होप ब्लीट मतलम उसके उपर कुछ भी लाना तो अभी उस सर्फस में क्या लाएंगे हम लाएंगे उस बैक्ट्राउंड इमेज को यहां पर बैक्ट्राण इमेज है वो इस वैल्यू के समान मनाया है तो अगर आपका यह 800-600 कम जादा हो तो फिर मैस नहीं करेगा तो वह छोटा बड़ा दिखाएगा तो इसलिए ध्यान रखना यह सारी वैल्यू एक्स वाई वैल्यू वीड़ाइट यह सारी सही सही देना तो यहां पर हम देंगे कैसे करते यहां पर अगर आप देखना चाहते हो मेरहं और वह पहले उस चीज को जिस चीँका प्लिट करना चाहिए उसके बाद उसकी पोजीचन एक प्रसेस के अंदर तो हम देंगे कीकश मेंथे स्पिशांधम हमेस केषण अधर एक्स और यशींन हाँ उसकी प्हूंद सो यहां से क्या करेंगे कहां पर जाएंगे वन मिनिट रोको तो यहां पर हमने जी डी ब्लीट करने के बाद हमें क्या करना होता है अप्डेट करना होता है या पिर एक काम करेंगे यहां पर अपडेट ना दोगे। हर फंचन पर अगर आप अपडेट अपडेट दोगे। तो पाइगें जब रन होगा तो गलीच आएगा। मतलब बार बार फ्लैसिंग करेगा इसलिए आप यह जो मैसेज में अपडेट है यह भी मिटा दो जब हम कॉल करेंगे उसके नीचे हम दे देंगे एक अपडेट लास्ट में तो इसलिए बार बार आपको अपडेट देना ही नहीं पड़ेगा तो यहाँ पर हमने अपडेट नहीं दिया यहां पर भी अपडेट नहीं दिया गेम लूप में भी आपको अपडेट नहीं देना है या फिर आप दे सकते हो बट हम मिटा देते हैं अभी अभी हम क्या करेंगे हम यहां पर गेम लूप के बदले पहले गेम इंट्रो को बुलाते हैं तो यहां पर गेम इंट के अंदर कोई भी अपडेट नहीं दिया है तो हमें अपडेट तो देना होगा क्यों गेम इंट्रों जैसे हम बुलाएंगे तो वह गेम इंट्रों के अंदर आजाएगा तो गेम इंट्रों के अंदर अगर कोई भी अपडेट नहीं रहेगा तो वह बिल्टी नहीं करेगा त तो आप देख सकते हो कि यह बिल्कुल अगदम बन गए रहें बना लिए तो यहाँ पर हम इसा ऐसा बंक्षन बनाना वाटन के लिए जिससे हम कई सारे बटन मुझा सकते तो हम अबनाते हैं बटन तो यहार पर इसके नीचे बटन फंक्शन बनाएंगे जूम करते हैं तो यहार पर देते है you sorry in default Wave W यू टीति ओयन बटन पैर Lanthesis और यहاँ पर पारमेटर देखते क्या-क्या होता है तो सबसे पहले हमें बटन बनाने के लिए क्या करना तो सबसे पहले बəटन हम कैसा जा रहे हम चाहारे हैं यहां पर आप किसी तरीके का बटन बना सकते हो डायरेट अनलेट टेक्स्ट पर बना सकते हो community कुछ भी आप कर सकते हो डिजाइन आपके मुताबिक यहाँ पर हम यूज करते हैं सबसे पहले हम एक रेट्टेंगुलर बनाएंगे तो पाईगे हम डॉट डॉट रेक्ट उसके बाद यहाँ पर हम देंगे क्या देंगे इसकी पोजिशन सर्फेस तो सर्फेस सबसे पहले जीडी पे देंगे उसके सबस्के लगलतागा जरूर जरूर क्या देंगे हम मालों यहाँ पर हम ग्रीन देते हैं तो यहाँ पर ग्रीन उसके बाद देना होका है एक संदर देना होगा एक सबस्क्राइब करना होगा मतलब हमें पार देंगे ल Beta interior कोई और झान डेंगे वाइक यहाँ यू बटन बट जो है बटन की X की वैल्यू और बटन की Y की वैल्यू मतलब XY की पोजिशन कॉमा हमें 100 देते हैं और यहाँ पर 30 देता है याद रखने हैं यह सारी जो 130 जो वीड़ और हाइड वैल्यू है जो पोजिशन है वो सारी आपको हम जो दे रहे हैं वही देना पड़ेगा नहीं तो जो डिस्पले है उसमें सठीकता नहीं रहेगा क्योंकि हमने जो बनाया है इमेजेज वो सारे इमेज NOW भी युजा भ्लयू को ध्यान पर रखनें यह सारे चीजते हैं तो यहां पर हमने दे दिया तो यहां पर यह दो पारमेटर हमें मिल गया तो सरे सभलर पिरमेटर है रेटेंगुलर डॉक कर लिया उसके उपर अभी हमें क्या करना है टेक्स्ट एपियर करना है कि प्ले या फिर जो भी है टेक्स्ट एपियर करना है कैसे करें तो यहां पर हम सिंपली मैसेज function को यूज करेंगे तो बुलाते है message को तो message तो सबसे पहले क्या देना आता है size mess x pause y pause तो यहाँ पर हम देंगे सबसे पहले size size मानलों आप 50 दे दो या फिर आप इसे as a parameter use कर सकते हो बट उतना जादा बहुत जादा parameter हो जाएगा तो हम 50 दे दे तो size उसके वाद message of b जो already उसकी parameter है उसको भी as a parameter इस function के लिए use कर सकते हो मतलब यहाँ पर भी हम मैज भी दे सकते हैं और वो अलग नाम से भी दे सकते हैं ऐसा नहीं कि आपको उसी नाम से देना होगा so this is how you use a function parameter as another function parameter तो यहाँ पर x pause y pause भी हम उसी तरीके से देंगे तो यहाँ पर x button y button ही देंगे क्योंकि जहाँ पर हम वो box जहां से सुरू कर रहे हैं और जहाँ पर कर रहे हैं उसी के उपर वही से हम सुरू करना जाते है उससे क्या होगा कि उस rectangular के बिलकुल उपर ही वो text appear होगा तो यहाँ पर x button और y button position हम दोनों same लेंगे तो हमें extra parameter add करने की जरूरत नहीं है यह दोनों ही same इस दोनों के लिए काम करेगा और याद रखना हम पहले react मतलब जो rectangular है वो draw कर रहे है उसके बाद message दो कि आवब first नीचे रहेगा rectangular उसके उपर आएगा message अगर आप पहले message दो उसके बाद rectangular तो rectangular message के उपर आ जाएगा फिर उसे cover कर लेगा तो याद रख रहा है जैसे आप जिसको दो गए वो उसके हिसाब से पहले पहले आएगा अभी हमने message दो कर लिया अभी हम क्या चाहरे के message के उपर जैसे mouse लाए बैसे उसका color change हो जाए मतलब light हो जाए green हो जाए और उसके बाद जैसे हम click करें वो भी काम करें तो सबसे पहले यहाँ पर दो चीजे यूज किया जाता है सबसे पहले हम देंगे यहाँ पर mouac mouse एक variable लेंगे और उसके बाद pygame.mouac mouse.get pause तो इस mouse.get pause की जो function है इससे क्या पता चलता है आपकी mouse window के किसी भी window के मतलब इस पूरे window के किस position में है यहाँ पर है यहाँ पर है यहाँ पर है हर जगे के एक-एक position दिया जाएगा वो हम देखते है और एक function यहाँ पर हम लेंगे click तो आप अपने mouse से right click करते हो या फिर left click वो भी पता चलेगा इस function के जो कि है pygame.mouse.get pressed तो इस प्रेस्ट से आपको पता चल सकता है कि right click कर रहे हो या फिर left click तो यहाँ पर हम print करेंगे ताकि हमें सबसे पहले पता चले कि हो क्या रहा है यह दोनों value देता क्या है तो यहाँ यहाँ पर mouse देंगे और यहाँ पर print करेंगे दोनों यह प्रेंट करेंगे ताकि दोनों पता तो चले हमें क्या हो रहा है ck click तो यहाँ पर हमने दोनों print कि अभी देखने के लिए तो यहाँ पर अभी हम एक काम करते हैं इस gaming इंट्रो में ही हम इस loop के अंदर नीचे बटन बनाते हैं तो यहाँ पर तो अभी यहाँ पर हम एक काम करते हैं इस background के नीचे यह फिर एक काम करते हैं इसको copy करते हैं add कर देते तो यहां पर अभी तो only x y और मेज भी देना होगा मालो हम देते 100 300 xy और मेज देते हैं मेज भी मतलब है play तो यहां पर देंगे पी एल यवाई play तो यहां पर हमने बस चेक करने के लिए दिया button तो यहां पर हम close करते हैं इसे मतलब तो यहां पर आप देख सेकतो अगर करसर यहां पर रहे तो बैलिए अगर यहां पर इस बटन पर आ रहा है और y की value 300 से होती है अब देख सकते हो first जो value है वो है 100 और दूसरा वो है y का वो है 300 और वो एक parenthesis के अंदर होता है और उसके बाद यहां से अगर यहां तक जाए तो x के तरफ हमने हटा इस तरफ x है और इस तरफ नीचे तरफ y है तो यहां से 100 लेकर यहां तक हटा तो यह x है तो यहां पर 155 मतलब 200 तक हमने दिया था तो 200 तक यह जाएगा क्यों क्योंकि इसकी जो मतलब इस block या फिर इस text की जो width है मतलब जो चोड़ाई है वो है 100 और हमने start किया था 100 से इसलिए यह total 200 हो गया अगर हम y की देखे तो नीचे अगर हम यहां तक जाए तो आप देख सक एकसँ करते हो 330 तो 330 तक गया क्यों यहां पर अभी समझते हैं तो और एक चीज़ मैं देख लेते हैं तो यहां पर अगर हम right click करते हैं तो 1001 देता है और यह यह तो यह दोनों इसलिए हमने से स्टार्ट किया था और उसकी जो वीड था वह एक सो था टोटल एक सो प्लास एक सो दो सो हुआ आई होप समझ रहे हो मैं क्या बताना चाहर हो तो इसी दिए तो अभी हमें समझ गया कि माउस और क्लीक कैसा वैलियो किस जगे पे देता है तो अभी मान लो हमें पहली फंक्शन मनाना है कि जैसे ही यहाँ पर इफ अगर एक्स बटन एक्स अंडर्सकोर बटन इस तो यहाँ एक्स बटन से ग्रेटर दें तो एक्स बटन से घ्रेटर दरन हमने साइन दिया उसके लगर देंगे माउस उसके वाद हम दो बिग ब्लाकेट जांगा जीरो में यह इंडेक्शिंग में यहाँ पर इसका मतलब जो फुर्ट है यहां पर दो वेल्यू देता था एक्स और वा सटार्टे साथ यहां एक सट्वाइब सट्वाइब एक स्टार्टोगा उसके बाद लेजी तें कितना होणा चाहिए उसके बादो एक्स का काम नहीं करेगा उसके बादो maps बटन प्लस हंड़िब क्यों हेंडर खोश्र कियूंगema डेखा X total 100-200 तक जाता है तो यह mouse simply यही कार रहा है कि अगर mouse 0 मतलब जो first position X के है वो अगर 100 से मतलब हमने 100 दिया ऐसी थे X button 100 से जादा हो और 100 plus 100 मतलब उसके width कितनी है यहां से अगर यहां से 100 शुरू होता है तो यहां तक अगर जाता है तो यह 100 से 100-200 हुआ न तो यह अगर 200 तक यहां तक जाता है तो ही काम करेगा उसके बाहर अगा चला गया box से बाहर 200 से बाहर तो उसका काम नहीं करेगा इसलिए हमने दिया अगर less than X button plus 100 मतलब 200 अगर कम हो तो कम करेगा and अभी हम use करेंगे and operator क्यों क्योंकि यहां पर हम वाई बटन के भी देंगे वाई बटन के भी तो हम देना चाहिए ऐसा नहीं कि उपर कहीं भी आप करसर दे दो बस आपका एक साही रहना चाहिए ऐसा नहीं हम वाई और एक समान नेगे ताकि उस box में exactly अगर कोई करसर आए तो ही color change हो या फिर नहीं हो तो यहां पर हम देंगे वाई बटन से अगर जादा होगा माउस अभी हम माउस की वाई जो value है वो देंगे और कैसे देंगे वन से देंगे index 0 मतलब x की value index 1 मतलब y की value मतलब first होता है 0 seconds होता है y या फिर one तो यहां पर वो अगर y button से ज़्यादा हो y button मतलब कितना y button मतलब हम यह थैंत 300 से Start करें तो आप ने अभी देखा कि वह 300 से Start हो रहा था और less than कितना हो y button plus कितना 30 तक height इतना है 30 इसलिए 30 तक ही हम दे रहे हैं तो यह यह ही बता रहा है कि अगर माउस की जो दूसरी वैल्यू है वो मतलब मान लो कि यहां से यहां तक स्टार्ट हो रहा है यहां से 300 यहां से 330 क्योंगे उसकी हाइट है 30 तो यहां से यहां तक अगर हो तो ही हम देंगे के mouse one पे click करो तो यहां पर अगर यह हमने range कर दिया कि इस box के अंदर मतलब यह simply एक ऐसी condition है जिसे आपको समझा रहा है कि अगर वो जो cursor है वो अगर इस rectangular के अंदर पड़े तो हम यहां पर color change कर सकते हैं तो अभी color change कैसे करें simply इसको copy कर लो control plus C और उसके बाद यहां पर control plus V करो और उसके बाद यहां पर हम क्या करेंगे यहां पर हम green के बदले light green दे सकते हैं यह पिर अच्छा light green कर देते light green कैसे करें तो अगर green की 255 हो अगर आप low कर दो तो ही light green बढ़ जाएगा तो यहां पर इला जी एसटी अंडर स्क्रोर जी आर डोवली अन ग्रीन दे देते हैं इक्वल्स चू करते हैं यहां पर वैल्यू देते हैं जी रो तो ग्रीन का 255 होगा तो light green का मानलो एक सो पच्पन देते हैं कॉमा जी रो दे देते हैं तो यह हमने light green मना लिया तो अभी यहां पर light green आप वैसे बहुत सारे वैल्यू बना सकते हैं आपके उपर है यह तो यहां पर हम कहां तबर थे हैं यहां पर थे तो एक्स बटन उसके बाद ग्रीन के बदले हम देंगे light ग्रीन तो यह लाजी इस टी अंडर स्क्रोड गिरिन तो हमने दे दिया बागे सब सेम होगा कुछ भी डिफरेंस नहीं होगा यहां पर अपडेट होगा पाएगे हम वह हम इस function के अंदर नहीं देंगे last में देंगे नहीं तो ग्लीज बढ़ जाएगा तो यहां पर यह सार पहले में देना है एक काम करते हैं यह बटन की जो मैसेज है यह भी Cupi करते हैं और यहांपर पेस्ट कर देते हैं तो यहांपर हमने paste कर दिया ताकि दोनों चीज हमें हमें लाइट अresh चाहिए तो हमें दोसो पचपन से इतना कम नहीं देना होगा यहांपर दोसो दे Lic यहां यहां पर अभी देखते हैं क्nya होता है यह क्लिक करते हैं लिक्रों अब भी क्लिक हो रहा है मतलब पहले था और उसके पाद Green हो रहा है तो this His aoYouThat this sweet and make it as is actually यहां पर देखते हैं यहां पर भी नई हो रहा है यहां पर भी नहीं हो रहा है यह पर नहीं यह ब्या ब्लाकоль company तो यहां पर एक्स की कितना होगा इस लाइन पर एक्सों और इस लाइन पर इस लाइन पे इतना होगा दो सो तो यहां पर एक्सों से दो सो एक्स और वाई कितनी होगा यह तीन सो से यहां से स्टाट होता है तीन सो और यहां से होता है तीन सो थीस तो तो हमने वह कंडिशन ब वाली फीचर बनाएंगे कि अगर हम क्लिक करें तो यह काम कर जाए तो अभी क्लिक का हम बनाते हैं कि इफ यहांपर इफ दे सकते हो अपकी मर्जी यह पर इफ देंगे क्योंकि अगर काम गया गया फिर आएगा यह नहीं बढ़ हमें चाहिए कि इफ में भीदें हम और एक इब देंगे इफ अगर क्या हो अगर यहां पर click clyk ck click equals to equals to क्या हो हमने पहले ही देखा कि right click की जो वैल्य है वो है 100 लेट क्लिक की 001 और वह भी एक प्रंथेश के अंदर तो 1,0,0 अगर यह हो हम and operator use करेंगे क्यों करेंगे अभी हम आपको समझाते हैं and अगर जो message हम pass करें मत्तब miss be equals to equals to क्या हो double quotation के अंदर क्या हो अगर वो हो के play क्योंकि हमें check करना है play है या quit अगर quit कर दिया और हमने start कर दिया तो तो काम नहीं करेगा ना इसी दिए तो यहां पर अगर यह play हो अगर यह दोनों satisfied हो कि हमने click किया और एक काम करते हैं इसे हमें देना होगा इस के अंदर क्यूंकि हम चाहते हैं जब यह only box में click होगा तो हमें अगर box में click करना है तो इस same position में क्लिक करना है जहां पर light up होगा तो इसी दिए हमको इस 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 बनाना होगा और इसके अंदर देना होगा तो हमने इसके अंदर दे दिया अगर ऐसा हो तो क्या होगा तो हम game loop को start कर देंगे गेम लूप मतलब गेम स्टार्ट कर देंगे तो यहां पर गेम लूप हम स्टार्ट कर देंगे अगर ऐसा ना हुआ अगर एलिप हम अब देंगे तो अगर click equals to CLIC के click equals to equals to zero, zero, one हो अगर यह ऐसा हो and and operator मतलब यह और यह दोनों को सही होना होगा तब ही काम करेगा and मतलब यह अगर आप operator के बारे में नहीं जानते तो previous वाली वीडियो और complete python course देख लिए ना नहीं तो आप कुछ भी नहीं समझाएंगे तो यहां पर and देंगे उसके बाद हम क्या देंगे अगर मेज भी अभी क्या हो equals to equals to अगर हो quotation के अंदर देंगे quit ode Make sure with q होच क्यों have quit you itIt कई अगर हो तो ही अम क्या करेंगे तो हम करेंगे पाइगे कीम हो dot wait dot क्यक्त है नीचे करेंगे quit तो यह भी कर सकते हो या फिर आप लूप को बार कर सकते हो मतलब यहां पर जो game लूप की game बार यह उसे टू कर सकते हो अब कोई भी एक कर कर सकते हो तो यहां पर अभी हम किसको कॉल करेंगे गेम इंट्रो की कॉल करेंगे तो अभी देखते हैं जू माउट करते हैं राइट क्लिक करते हैं और यहां पर रन करते हैं तो अभी हम देखते हैं तो यह कलर चेंज करा है अभी अगर हम राइट क्लिक करें तो नहीं हो रह हे और अगर हम right click करें तो भी नहीं हो रहा है कि कुछ भी नहीं हा रहा है कि य 농ucionesक हथ है कुछ तो गड़ वा है यहाप पर तो game इंट्रों हम कर रहे और यहाप पर game इंच्रों हम्हें पता है अच्छा गेम लूप में हम क्या करेंगे ब्लैक उसके बाद एक रेटेंगुलर लेंगे और हमें अपडेट भी तो करना है ना अगर अपडेट नहीं करेंगे तो कैसे चलेगा तो हमें गेम इंट्रो के लास्ट में अपडेट करना होगा तब यहां पर हमें गेम लूप के ल पर play पर click करते हैं तो यहां पर आप देख सकते हो यह आ गया जैसे play पर click करते हैं तो यहां पर जैसे हम इस cross button पर one बर click करते हैं यह back हो जाता है यहां पर आप एक काम करते हो चोटा सा एक png लेकि यहां पर दे जाहे सकते हो और यहां पर मतलब जो होता है ना बैक का सिंबल उससे पर क्लिक करें यह으면 आप जैसे मनें प्ले बनाए कंडिशन व क्या चाहीँ मतलब गेम में में मैं यह मतलब इंट्रो आक्रण करतें को अब हम यहां फें पर क्लिक करतें तो यहां पर value देंगे तो यहां पर value देते हैं 600,300 उसके बाद हम message देते हैं quit और quit ही देना होगा नहीं तो हमारा जो condition है वो satisfying नहीं होगा अगर आप कुछ अलग function देते हो तो याद रखना वो आपको यहां पर change करना होगा यहां पर तो हमने quit दे दिया अभी देखते हैं क्या होता है right click run करते हैं यहां पर आप देखते हैं quit भी आगए इसकी color आप चेंज कर सकते हो अगर आपको color चेंज करना है तो यहां पर color ऐसे parameter ले लो और उसके बाद color आप भी आप चेंज कर सकते हो चाहिए वो light color हो या फिर जो button की color हो तो यहां पर quit जैसे करेंगा हम quit करना चाहते हो जिका घएग्जग करने से क्या होता तो यहां पर quit पर click करें तो नहीं हो रहा हुआ क्यों क्योंकि हमने यहां पर थोड़ी बहुत गलती कि है वह है यह कै अगर quit हो तो यहां पर कहा पर है अगर में स्कूइट हो तो हमने क्लिक मतलब लेट क्लिक दिया है बट लेट क्लिक नहीं हमें देना होगा राइट क्लिक ही देना होगा क्यूं क्यूंकि हमें चाहिए कि दोनों पर ही राइट क्लिक होता है लेट क्लिक तो किसी पर होता नहीं है राइट क्लिक करेंगे तभी त हो गया अगर काटनी करें क्लिक करें तो एक बार लाग्र के लिए क्विट सुठों में है आसी दो झाल झाल